बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam alaikum, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Single nose piece. इस तरह की जो Nose piece है इसकी डिमांड मुझे इंस्टाग्राम पे आई थी और कई लोगों ने कमेंट किया था कि आप इस तरह के Nose piece बनाना सिखाएं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे देखिए जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है। ये दुपट्टे वाला फैब्रिक रहता है, ये पतला है। तो आज हम इसके अंदर बनाने वाले हैं। अगर आपके पास नॉर्मल ब्लैक कपड़ा है तो आप उससे भी बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए बस हाफ़ मीटर या उससे थोड़े से कम कपड़े की ज़रूरत है। तो मैंने यहाँ पे देखिए दुपट्टे को डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इसकी चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए 15.5 इंच पे निशान लगा दिया है और हमने जो है थोड़ा थोड़ा सा इसमें Silai में भी लेना है तो ये हाफ़ हाफ़ इंच कम हो जाएगा। उसके बाद में हम इसकी लेंथ ले लेते हैं। तो लेंथ के लिए मैंने यहाँ पे 18 इंच मार्क कर दिया है। तो ये भी आप अपने हिसाब से लंबी या चौड़ी रख सकते हैं, स्क्वायर भी रख सकते हैं, आप चाहें तो इसे शेप दे सकते हैं नीचे से राउंड शेप। तो बस हम इसे इस तरह से स्क्वायर में बना रहे हैं। इसे हम पहले सीधा कर लेते हैं इस तरह से, क्योंकि ये कपड़ा पतला है इसलिए हमने यहाँ पे डबल किया है। लेकिन अगर आप सिंगल कपड़े से बना रहे हैं तो बस आपको साइड से फोल्ड करना होगा। तो अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। इस तरह की जो Nose piece है वो आजकल ट्रेंड में है, लोगों को बहुत पसंद आती है। पहले तो स्क्वायर में मतलब सीधी बनाई जाती थी, एकदम स्ट्रेट सामने का हिस्सा रहता था, लेकिन इसके अंदर जो है थोड़ा सा डिज़ाइन रहता है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे हम पहले मार्क कर लेंगे जितना गैप हम बीच में छोड़ने वाले हैं अपनी आइज़ के लिए। तो यहाँ पे मैंने देखिए फोर फोर इंच पे मार्क कर दिया है। आप अपने हिसाब से यहाँ पे जगह छोड़ सकते हैं बीच में। यहाँ पे देखिए इसे बराबर कर लें इस तरह। तो आप इस तरह से भी मार्क कर सकते हैं। जो बीच वाला हिस्सा रहता है हमारी आँख वाला हिस्सा, वो भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे बीच का हिस्सा जो है वो जो है थोड़ा सा ज़्यादा छोड़ेंगे तो वो अच्छा रहेगा। तो मैंने यहाँ पे देखिए मार्क कर दिया फोर इंच पे। फिर इसे हम इस तरह से कट लगा लेंगे। तो बीच का हिस्सा जो आपको मिलेगा वो पौने आठ इंच के करीब मिलेगा। तो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ बीच में थोड़ा सा गहराई देंगे हम। हाफ़ इंच से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे हल्का सा गहरा किया है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं इस तरह से। तो इस तरह जब हम साइड वाला हिस्सा जो हमारा बेल्ट रहेगा ऊपर वाला हिस्सा उसके अंदर डालेंगे तो ये बीच का हिस्सा जो है वो थोड़ा सा गहराई में आएगा, तो वो अच्छा दिखाई देगा। तो ऊपर वाला बेल्ट बनाने के लिए हम यहाँ पे पेपर कैनवास यूज़ कर रहे हैं। अगर आपको और ज़्यादा मतलब कड़क बनाना है तो आप जो है वो बुकरम यूज़ कर सकते हैं, जो कि स्टिक करने वाला होता है, वो महंगा आता है थोड़ा सा। और ये जो पेपर पेस्टिंग होता है ये सस्ता भी आता है और ये घर में अक्सर मौजूद रहता है। तो यहाँ पे हम इसकी लेंथ ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ से यहाँ तक देखिए एटीन इंच पे मार्क करना है। तो और चौड़ाई जो है वो हम यहाँ पे थ्री इंच के करीब लेंगे। तो हम थ्री इंच के करीब यहाँ पे मार्क कर देते हैं। लेंथ जो है मैंने यहाँ पे एटीन इंच ही रखा है। तो इसे हम सीधा कर लेते हैं इस तरह से और इसके बाद हम cutting कर लेंगे। इतना हिस्सा कट करने के बाद में हम इसके अंदर शेप देंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे cutting कर लिया है। इसे अब हम जो है फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से अब हम इसके अंदर जो है शेप देंगे। तो इसे पहले इस तरह फोल्ड कर लें, उसके बाद में हल्का गहराई से हम शेप देंगे। देखिए इस तरह से, जैसा आप यहाँ पे पिक्चर में देख रहे हैं मैंने इसे पहना है। तो Half इंच हम एक्स्ट्रा रख देंगे नीचे की तरफ और ऊपर हम यहाँ पे मार्क करना शुरू करेंगे 2.5 इंच पे। देखिए इस तरह, ये भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको आगे की तरफ ज़्यादा नोक निकालनी है तो आप जो है वो पौना इंच तक कर सकते हैं, लेकिन मैंने Half इंच ही लिया है। मैंने बहुत ज़्यादा जो है इसकी नोक नहीं निकालनी है आगे की तरफ। तो बस इतना ही हम गहराई देंगे और सीधा कर देंगे इसे। तो जैसे मैंने यहाँ पे मार्क किया है बस वैसे ही हम इसे कट कर लेंगे। तो इसे पहले पिन लगा देते हैं, उसके बाद में हम इसकी इस तरह cutting कर लेते हैं। और ये जो बेल्ट रहेगा अगर आप चाहें तो इसे चौड़ा भी बना सकते हैं अपने हिसाब से और लंबाई भी आप बढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे देखिए इसे शेप दे दिया इस तरह। उसके बाद में हमें जो है इसे आ, हमारा जो फैब्रिक है उसके ऊपर पेस्ट करना होगा। तो देखिए ये बहुत ही ज़्यादा पतला है, आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर हम प्रेस से इसे अच्छी तरह से बिठा लेंगे, लेकिन हम फोल्ड करते हैं तो इसमें से देखिए वाइट दिखाई दे रहा है। तो हमें जो है इस कपड़े को फोर फोल्ड करना होगा ताकि जो अंदर का ये पेपर पेस्टिंग है वो दिखाई ना दे। देखिए इस तरह से देखिए ये दिखाई दे रहा है। तो हम इसे पहले डबल फोल्ड करेंगे। यहाँ पे देखिए मैंने इसे डबल फोल्ड किया है। उसके बाद में हम इसे यहाँ पे प्रेस से चिपका देंगे। उसके बाद फिर हम वापस से फोल्ड करेंगे तो ये हिस्सा हमें नहीं दिखाई देगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये लग जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे इस तरह रखा है, मैंने पिन लगा दिया है पहले। उसके बाद में इसे हम इस तरह फोल्ड करेंगे। तो आप चाहें तो पहले एक Silai लगा दें, उसके बाद में इसे यहाँ पे अटैच करें। तो इसे हम देखिए इस तरह से पहले सीधा कर लेते हैं। यहाँ पे हम इसे प्रेस से बिठा देंगे अच्छी तरह से और बाद में हमें यहाँ पे साइड साइड से बिल्कुल इसकी Silai लगानी है। देखिए इस तरह जहाँ जहाँ मैं निशान लगा रही हूँ यहाँ पे हम Silai लगाएंगे। हमें पेपर पेस्टिंग के ऊपर Silai नहीं लगानी है। उसके बाद में हम यहाँ ऊपर भी एक Silai लगा देंगे। साइड का दोनों हिस्सा हम खुला ही रखेंगे क्योंकि वहाँ से हमें स्ट्रिप को अंदर डालनी है। और फिर आगे वाला जो हिस्सा रहेगा उसे हम थोड़ा सा खोल देंगे ताकि हम हमारे जो स्क्वायर वाला हिस्सा है उसे लगा सकें। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो स्ट्रिप कट कर ली है। पीछे जो हम टाई करेंगे इसकी लंबाई मैंने एटीन इंच रखी है और चौड़ाई मैंने थ्री इंच ली है। तो फ्रेंड्स मुझे आपको बताना है कि मैंने ये अपना नया चैनल स्टार्ट किया है हीनाज stitching ट्यूटोरियल्स। तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। इस चैनल पे आपको हर तरह की मेरी stitching की वीडियोस मिल जाएंगी, तो आप लोग मुझे ज़रूर सपोर्ट करिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने स्टिक कर दिया है। प्रेस से आपको बस इस तरह से इसे बैठा लेना है। तो इसके बाद सबसे पहले हम स्ट्रिप तैयार करेंगे। तो स्ट्रिप के लिए हमें बस इस तरह डबल फोल्ड करना है इसे। तो यहाँ से हम Silai लगा देंगे। एक तरफ से हम इसे बंद करेंगे सिल के। उसके बाद इसे बराबर करके हम साइड साइड से Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे हम स्ट्रिप तैयार करके इसे पलट लेंगे। तो एक स्ट्रिप पे हमने यहाँ Silai लगा दी है, दूसरे पर भी हम इसी तरह से Silai लगाएंगे।
इसकी जगह अगर आप दूसरी स्ट्रिप बनाना चाहते हैं, जैसे हम सिंगल वाली स्ट्रिप बनाते हैं, अगर आप कपड़े से बना रहे हैं तो उसे आप डबल फोल्ड करके फिर दोबारा से फोल्ड करके भी स्ट्रिप बना सकते हैं, जैसे मैंने पहली वाली वीडियो में आपको बताई थी। तो यहाँ पे जो है हम स्ट्रिप को इस तरह से पलट देंगे। तो कोई भी ऐसी पतली चीज़ से आप इसे पलट सकते हैं, इसका पॉइंट निकाल लें। तो यहाँ पे देखिए एक स्ट्रिप हमारी तैयार हो चुकी है और दूसरी भी मैंने यहाँ पे पलट ली है। तो ये दोनों स्ट्रिप हमारी रेडी हो चुकी है। उसके बाद में हम यहाँ पे जो है हमने जो ये तैयार करके रखा था बेल्ट, इसके बिल्कुल साइड में हमने सिलाई लगाया है, इसलिए क्योंकि हमने इस कपड़े को जो है वो डबल किया हुआ है, तो कपड़ा अंदर से फोल्ड ना हो इसलिए हमने पहले सिलाई लगा दिया। उसके बाद हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और जो हमने पेपर के अंदर इसको चिपकाया है बिल्कुल उसकी किनारी पर से हम एक सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें इस तरह इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। तो ये मैंने साइड में सिलाई लगाया है, लेकिन इस सिलाई को जो है हम कट कर देंगे बाद में, क्योंकि हमें जो है वो स्ट्रिप डालनी है। इसके बाद में बिल्कुल साइड साइड से हम इस तरह शेप के बिल्कुल साइड से सिलाई लगाएंगे, कैनवस के ऊपर हमें सिलाई नहीं लगानी है। तो यहाँ पे इसका पॉइंट बहुत ही अच्छी तरह से आपको निकालना है और इसे इस तरह घुमाते हुए हम सिलाई लगाएंगे। अगर आप बुकरम यूज़ करेंगे तो उसमें जो है वो और ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब यहाँ से जो है हम एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ते हुए कट कर लेंगे इस तरह से, और साइड से भी हम कट कर लेंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पे हमें जो है इसका सेंटर पॉइंट एकदम यहाँ पे रखना है और जितना हमें आँख के लिए छोड़ना है उतना हिस्सा हम यहाँ पे छोड़ देंगे। तो मैंने यहाँ पे फोर इंच पे देखिए निशान लगाया है, आप चाहे तो थोड़ा इसे कम भी कर सकते हैं। उसके बाद ये जो साइड वाला हिस्सा रहेगा हम ये खुला रखेंगे, क्योंकि उसके अंदर से हमें जो है आ, हमारा जो कपड़ा है वो हम इसमें डाल के उसके बाद में सिलाई लगाएंगे। ये हिस्सा जो हमने पहले से बना के रखा है। और यहाँ से जो है हमें स्ट्रिप डालनी है। तो स्ट्रिप भी जो है हम यहाँ से जो हमारी सिलाई लगी हुई है वो हम अंदर की तरफ कर देंगे और जो खुला वाला हिस्सा रहेगा स्ट्रिप का वो हम बाहर की तरफ रखेंगे। तो देखिए इसे इस तरह आपको अंदर की तरफ डाल देना है। तो हमने इसलिए यहाँ पे सिलाई लगा के वापस से इसे कट करके बराबर कर दिया है, क्योंकि स्ट्रिप हम इसके अंदर डाल के उसके बाद सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह स्ट्रिप जो है वो फिनिशिंग के साथ लगी हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पे पहले हम पिन लगा देंगे। इसे देखिए मैंने यहाँ पे बराबर कर लिया है। अब हम यहाँ पे पिन लगा देंगे और यहाँ पे हमें सिलाई लगानी। तो सेम इसी तरह से हम इस तरफ भी करेंगे। स्ट्रिप को पहले हम अंदर की तरफ डाल देंगे और इसमें भी जो खुला वाला हिस्सा है स्ट्रिप का वो हम बाहर की तरफ रखेंगे। तो यहाँ पे हम पहले पिन लगाएंगे, तो इस पर हमें जो है वो डबल सिलाई लगानी है। तो आपको यहाँ बीच में सिलाई ऐसी रखनी है, साइड की सिलाई सिर्फ खोलनी है, उसके बाद में से हम पलट देंगे। तो एक तरफ मैंने सिलाई लगा दी है, उसके बाद में हम दूसरी तरफ भी सेम इसी तरह से सिलाई लगाएंगे।
तो यहाँ पर भी देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके बराबर कर लेंगे। उसके बाद में हमें यहाँ पे जो है वो नॉच लगा लेनी है। सिलाई मैंने साइड की खोल दी है। यहाँ पे हम हल्का सा कट लगा देंगे ताकि इसे जब हम पलटे तो हमारा जो ये पॉइंट हमने बनाया है वी शेप में आगे की तरफ वो अच्छी तरह से उभर के आए। तो दोनों तरफ मैंने देखिए इस तरह से खोला है। अब यहीं से हम इसे पलट देंगे। तो पहले हम एक तरफ की यहाँ पे स्ट्रिप निकाल लेते हैं बाहर, इसका पॉइंट निकाल देंगे नुकीली चीज़ से। तो सेम इसी तरह से हम दूसरी तरफ की भी स्ट्रिप बाहर निकाल देंगे। उसके बाद में जो सेंटर वाला पॉइंट है और उसे हम बराबर करेंगे। तो जो यहाँ पे हमने सेंटर में वी शेप दिया है इसे भी हम इसका पॉइंट अच्छी तरह से जो है सीज़र से निकाल देंगे। तो यहाँ पे आप चाहे तो इस तरह से करके बीच में पिन लगा के छोड़ सकते हैं, या फिर आप चाहें तो एक सिलाई लगा दें ताकि वो पॉइंट जो है वो बाहर की तरफ ही निकला रहे, नहीं तो बार बार आपको वो पॉइंट निकालना होगा। और ये खुला वाला हिस्सा है, यहाँ से हम जो अलग से Nose piece जो हमारी नीचे वाली रहेगी वो हम अंदर की तरफ डालेंगे। तो यहाँ भी इसे बराबर करके हम पहले पिन लगा लेते हैं ताकि हमारा जो ये बेल्ट है ऊपर वाला वो बिल्कुल रेडी हो जाए। तो यहाँ पे देखिए मैंने पिन लगा दिया है और ये पॉइंट पर भी हम एक पिन लगा देंगे ताकि ये पॉइंट अच्छी तरह बाहर की तरफ रहे और बाद में हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। तो उसके बाद हमने जो ये Nose piece कट करके रखी थी, यहाँ पे मैंने फोर इंच से थोड़ा सा कम यानी एक लाइन कम मैंने यहाँ पे मार्क किया है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। अब तो हमें जो है इसमें चारों तरफ सिलाई लगानी है। देखिए जैसे हमने शेप दिया है बिल्कुल उसी तरह से हम इस पर सिलाई लगाएंगे, लेकिन बीच में हम थोड़ा सा गैप छोड़ देंगे ताकि हम उसे पलट सकें। तो यहाँ पे हम एक पैर की दूरी पर से सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने देखिए तीन तरफ सिलाई लगा दी है और एक तरफ से हम थोड़ा सा गैप छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी गैप छोड़ दिया, उसके बाद में यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। अब जो हमने गैप छोड़ा था उसे यहाँ से हम कट कर देंगे धागे को और फिर अब हमें पलट लेना है। लेकिन उससे पहले हमने जो यहाँ पे आ, सामने वाला आँख वाला हिस्सा हमारा रहेगा जो हमने थोड़ा सा गहराई में कट किया था, वहाँ पर भी मैंने कट लगा लिया है ताकि वहाँ पे शेप अच्छी तरह से आ जाए। उसके बाद में इसे हम इस तरह से टर्न कर देंगे। तो इस तरह अगर आप बनाएंगे Nose piece तो आपकी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत Nose piece बनेगी। इसका भी पॉइंट जो है आपको अच्छी तरह से निकाल लेना है। और ये वो वाला हिस्सा है जो हमारे आँख पे रहेगा, बीच वाला हिस्सा, और ये साइड का जो हम हमारे बेल्ट में लगाएंगे। तो यहाँ पे जो है हम पहले इसे बराबर करके इस तरह सिलाई करते जाएंगे। जो हिस्सा खुला तो उसे भी देखिए मैंने बंद कर दिया सिलाई लगा के। तो ये हिस्सा देखिए Nose piece का हमारा रेडी हो गया है। अब हमें बेल्ट में इसे अटैच करना है। तो इस हिस्से को हम इस तरह अंदर की तरफ डाल देंगे जो हमने गैप छोड़ा था, और फिर बराबर करते हुए इस पर सिलाई लगाएंगे।
तो जितना हमारा जो Nose piece वाला हिस्सा है वो हम बेल्ट के अंदर पूरा डाल देंगे और फिर इसे बराबर करते हुए हम Silai लगा देंगे। तो डबल Silai मैंने यहाँ पे की है। इसे घुमाते हुए हम यहाँ पे Silai लगाएंगे जहाँ पे हमने स्ट्रिप अटैच की थी। फिर उसके बाद में हमें ऊपर भी Silai लगानी है। तो इस तरह से देखिए हम इसमें Silai लगाएंगे, बिल्कुल सीधी Silai हम ऊपर से लगा देंगे। और फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे हम Silai लगा देंगे, उसके बाद में इसे घुमा देंगे। अब हमें जो है ये हिस्सा बिल्कुल इसके अंदर डाल के जो खुला वाला हिस्सा था वहाँ पे Silai लगानी है। तो सेंटर बिल्कुल आपको सेंटर में रखना है, इसका पॉइंट जो सेंटर में रहना चाहिए। और ये बीच में जो डोरी लगानी है, ये ब्लैक वाली डोरी मैंने ली है, आप चाहें तो इलास्टिक भी लगा सकते हैं। बिल्कुल सेंटर में मैं यहाँ ऊपर से लगा रही हूँ क्योंकि अगर मुझे निकालना होगा तो वो आसानी हो जाएगी मेरे लिए, इसलिए मैंने इसे अंदर की तरफ इस तरह से लगाया है। और यहाँ पे हमारी Nose piece बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अगर आपको परमानेंट लगानी है तो आपको Silai के अंदर से इसे लगानी होगी। तो मैं इसे आपको पहन के बता रही हूँ। तो देखिए आपको बस इस तरह से इसे पहनना है। और अगर आप इसको जो है डेकोरेट करना चाहते हैं तो सामने वाले हिस्से पे आप डायमंड भी लगा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। लेकिन Nose piece जितनी सिंपल रहती है उतनी अच्छी दिखाई देती है। तो मैंने यहाँ पे देखिए बीच में डोरी का यूज़ किया है। अगर आप लोग मेरा वीडियो देखते हैं तो मुझे एक कमेंट ज़रूर करें ताकि मुझे पता चले कि आ, मेरा वीडियो जो है आप लोगों को कैसा लगा। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। दुआओं में याद रखिए। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।